हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आज के समय में हर एक बच्चा यही जानना चाहता है कि गुरुजी आगे जाकर ALP की कितनी Vacancy आ सकती है, technician की कितनी Vacancy आ जाएंगी और कौन-कौन सी Vacancy कितनी आएंगी। तो गाइज इसका एक डाटा मैं आपके सामने लेकर आया हूं जो कि ऑफिशियली कल एक नोटिस आया, जैसा कि आपको सभी को पता है gdce का नोटिफिकेशन आना था, तो उसी के तहत एक मेरे भाई पूरा पूरा एक डिवीजन ने एक पूरा नोटिस जारी करा है, एक पूरा डाटा जारी करा है जिसमें Vacancy के बारे में बताया कि ओपन Vacancy और जो इंटरनल Vacancy होती है। इंटरनल Vacancy वो होती है जो डिपार्टमेंट करा रहा होता है अंदर वाले लोगों के लिए, और ओपन होती है कि आप में से कोई भी बच्चा फॉर्म भर सकता है। और उस डाटा से कहीं ना कहीं हम अपना पूरा मोटा मोटा ये पता लगा पाएंगे कि कितनी Vacancy आगे आपको ALP या technician की देखने को मिलेंगी। तो आपको जैसे ही पता है भाई, कुछ दिन पहले ही आपको आ, कहीं ना कहीं नोटिफिकेशन आ जाना चाहिए था, बट शायद इस डाटा के इस डाटा को मतलब इकट्ठा इकट्ठा करा जा रहा होगा कि कितनी Vacancy है, इस सभी के चक्कर में शायद मुझे लग रहा है टाइम लग रहा है। तो देखिए, जैसा कि हर एक बच्चे को पता है, अगर आप railway वगैरह की तैयारी कर रहे हो तो जितनी वैकेंसीज होती हैं टोटल, उसमें से gdce का 25% होता है। अब जैसे यहाँ पे टोटल Vacancy बता रखी है, अगर मैं इसे बड़ा कर दूं तो ये टोटल Vacancy आपकी बता रखी है कितनी, 354। ये एक डिवीजन की बात हो रही है, और अगर इसकी बात करें तो नॉर्थ वेस्टर्न railway, ठीक है, जयपुर डिवीजन की बात हो रही है, जहां पर आपकी अगर टोटल Vacancy की बात करें 354 है, जिसमें से 25% 89 के करीब gdce की भर्ती हैं, उसके अलावा सारी ओपन Vacancy हो जाएंगी। चलो ये वाली बात हो गई। एक और डिवीजन से यहाँ से वो आया है, देख लेते हैं ये वाला डिवीजन। इस डिवीजन में टोटल Vacancy 268 है, gdce की 25% 47 के करीब मान लेते हैं, तो ओपन Vacancy यहाँ पे 221 बचती है। अब दो तरह की बातें आती हैं कि सर ग्रुप डी जो sorry group D sorry GDC की जो Vacancy निकलेंगी ओवरऑल कितनी निकल सकती हैं इंटरनल, और अगर ओपन जिसे आप भी भर सकते हो वो कितनी निकल सकती हैं gdce में, मतलब ALP वगैरह की। क्योंकि अगर आप देखोगे तो जितना भी यहाँ पर डाटा दिया गया है इसमें सिर्फ असिस्टेंट लोको पायलट वाली Vacancy की ज़्यादातर बात हो रही है, और तो सब अभी तक नील हैं, यानी कि कहीं ना कहीं अभी सिर्फ इसकी बात हो रही है ALP की। अगर इसके अलावा और भी इतनी सारी आप देखोगे तो कितने सारे और भी मेरे भाई पोस्ट होती हैं, अगर इन सभी के निकालेंगे तो बहुत सारी वैकेंसीज आपको देखने को यहाँ पर मिलने वाली है। अगर मैं जेईपी जेई की बात करता हूँ तो जे में कहीं ना कहीं टोटल 27 और 28 हैं, और इन सभी को टोटल करते हैं तो ओपन Vacancy आपकी 221 बन रही है। अब अगर मैं डाटा को कैलकुलेट करता हूँ तो 70 डिवीज़न है आपके आज के टाइम पर, टोटल 70 डिवीज़न है railway के। अगर आप बात करते हैं कौन सी वाली, gdce, gdce यानी जो डिपार्टमेंटल Vacancy है उसकी, तो अभी आपने पीछे देखा कहीं ना कहीं 70 से 80 एक एवरेज है। कुछ कुछ मेरे भाई डिवीज़न ऐसे हैं जहाँ पे बहुत कम पोस्ट मिलती हैं, कोई डिवीज़न जिसमें थोड़ी ज़्यादा निकलती है, तो एवरेज मान लेते हैं हर डिवीज़न से 80 जॉब अगर निकलती है सिर्फ ALP ALP की, तो 5600 इतने के करीब आपको Vacancy सिर्फ ALP ALP की देखने को मिलेंगी। अब ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ ALP की जॉब होती है, जॉब तो बहुत सारी होती हैं, पर ये Vacancy वो है जो gdce जो डिपार्टमेंटल वाली है। अब आप सभी को डिपार्टमेंटल वालों को तो डिपार्टमेंटल वाली Vacancy का उन्हीं को फायदा है जो जॉब ले चुके हैं, जो हाल फ़िलहाल में ग्रुप डी वाले बच्चे हैं और भी एनटीपीसी वाले बच्चे हैं जो जॉब ले चुके हैं, वही ये फ़ायदा उठा सकते हैं। अब आपको फ़ायदा कैसे होगा? आपको फ़ायदा होगा इन ओपन Vacancy से। अब ओपन Vacancy की बात करें, अच्छा इसके अलावा GDC में अगर हम बात करें ALP की, तो उसके अलावा गुड्स गार्ड की भी है, वही सत्तर डिवीज़न है और बीस के करीब हर डिवीज़न से जॉब निकल कर आ रही है, पोस्ट तो चौदह सौ ही हो जाएँगी। पर अगर ALP की बात करते हैं हम, कहाँ पर ओपन मार्केट, ओपन यानी जिसे आप भी भर सकते हो, तो हर डिवीज़न में एवरेज कहीं पर तीन सौ है, कहीं पाँच सौ है, कहीं दो सौ है, इस तरह से ओपन मार्केट वाली Vacancy है। दो होता क्या है, ये एक तरीका होता है कि भाई टोटल सौ हैं तो सौ में से पच्चीस परसेंट यानी पच्चीस जॉब तो इंटरनल फिल कर लो जो डिपार्टमेंट वाले लोग हैं, और पचहत्तर जॉब बाहर वाले लोगों को दे दी जाएँगी। तो इसके लिए एग्जाम होता है जो आप सभी लोग भरते हो जिसके लिए फॉर्म। तो जो ओपन मार्केट वाली Vacancy है, अगर मैं बात करता हूँ फिर से सत्तर डिवीजन और हम एवरेज लेके चलते हैं क्योंकि कहीं पे सात सौ भी होंगी, कहीं पे छः सौ होंगी, कहीं पे दो सौ भी होंगी, कहीं पे सौ भी होंगी, तो एवरेज चार सौ ले लेते हैं, तो अट्ठाईस हज़ार के करीब कहीं ना कहीं ये Vacancy दिखती है। तो अट्ठाईस हज़ार से तीस हज़ार, पर ये सिर्फ और सिर्फ ALP की है। बहुत बार आपसे कहा जाता है technician भी, तो भैया ये तो सिर्फ ALP ALP है, technician की अलग से और निकल गई दस बारह हज़ार, तो वहीं चालीस एक हज़ार Vacancy टोटल। ये तो अभी के अभी यहाँ पर जो Vacancy है दिखा रहे हैं वो है, ठीक है। इसी तरह से मेरे भाई अगर मैं बात करता हूँ गुड्स गार्ड्स वगैरह की, तो सत्तर पचास मतलब पैंतीस सौ के करीब ये Vacancy, तो अच्छी Vacancy आपको कुछ दिनों में देखने को मिल सकती है। डाटा क्या है, इन्होंने जो डाटा दिया तो इसके लिए था सिर्फ और सिर्फ अपना 25% GDC वाली Vacancy के लिए, बट यहीं से एक अनुमान लगा लिया गया है कि भैया इस तरह से तो देखा जाए तो जो बची हुई हैं वो ओपन मार्केट की होती है, तो इस तरह से इतनी कम से कम Vacancy आपके लिए है। अब बहुत से बच्चे कहते हैं गुरुजी तैयारी कैसे करें। तैयारी देखो, अगर बैच में जुड़ना है तो फिजिक्स वाला वाली ऐप पर फाइव नाइन्टी नाइन में चल रहा है। उसके अलावा आपके मतलब वैसे बैचेस भी चल रहे हैं, ALP वगैरह के वैसे भी बैचेस आपके पी डब्ल्यू ऐप पर चल रहे हैं। उसके अलावा मेरी फ्री क्लास भी आती है रोज रात नौ बजे, रोज रात नौ बजे इसी चैनल पर, रोज रात नौ बजे इसी चैनल पर यूट्यूब पर रोज रात नौ बजे Maths की, तो उसे भी आप देखकर अपनी तैयारी अच्छी कर सकते हैं, ठीक है मेरे भाई। तो रात नौ बजे डेली मिलना ना भूले राहुल देसवाल के साथ toptak पे। मैं हमेशा आपके लिए खड़ा हूँ और इसी तरह से मेहनत करता रहूँगा। कल भी हुई थी क्लास, परसों भी, तो रोज़ रात नौ बजे आते रहे और फ़ायदा उठाते रहे। ओके बाय, लव यू, जय हिंद, जय भारत, बाय।